हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको जर्मनी के ग्रामीण जीवन के बारे में बताएंगे Germany village life में। इस वीडियो को हमने चार भागों में बांटा है, यानी फोर पार्ट्स में, ताकि हम आपको जर्मनी के गांव के जीवन की सारी जानकारी सही से दिखा सकें, सही से बता सकें। पहला भाग में Germany village इंट्रोडक्शन, इसमें हम आपको जर्मनी के गांव को घुमाएंगे और जानेंगे वहां के गांव दिखने में कैसे होते हैं, वहां के गांव के घर, गांव की गलियां, खेत खलियान आदि घुमाएंगे। दूसरे भाग में हमने बताया है Germany village life, यानी जर्मनी के गांव के लोग अपना जीवन कैसे जीते हैं, क्या काम करते हैं, जीवन जीने की शैली कैसी होती है और वहाँ के लोग किन किन कामों के ऊपर निर्भर रहते हैं, और साथ में दिखाएंगे वहाँ का खान पान। तीसरे भाग में जानेंगे Germany village Farming, यहाँ के गांव वाले कौन कौन सी खेती करते हैं, किस प्रकार की खेती करते हैं और खेती से इनको कितना मुनाफा होता है, ये सब जानेंगे तीसरे भाग में। और साथ में घुमाएंगे जर्मनी के फार्मर मार्केट को, यानी जर्मनी की सब्जी मंडी को। और चौथे भाग में जानेंगे Germany village people income, Germany के ग्रामीण लोगों की कितनी इनकम होती है, और साथ में जानेंगे जर्मनी में खेतों में जो काम करते मजदूर, उनकी कितनी सैलरी होती है, यानी उन्हें कितनी मजदूरी मिलती है। वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको यह जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को शेयर करें। पहला भाग Germany village इंट्रोडक्शन। यह विलेज जर्मनी के बवारिया राज्य के फ्यूजन प्रांत में पड़ता है। जर्मनी के गांव दिखने में काफ़ी सुंदर और डेवलप्ड होते हैं। यहाँ के अधिकांश गांव वाले काफ़ी ज़्यादा संपन्न और समृद्धशाली होते हैं। अब करते हैं एक सैर जर्मनी के गांव की, और इससे आपको कुछ आइडिया हो जाएगा कि वहाँ के गांव कैसे होते हैं, वहाँ के घर, गांव की गलियाँ, सड़क, खेत, बाजार आदि घूमते हैं, ताकि आपको एक अंदाज़ा हो जाए जर्मनी के गांव दिखने में कैसे होते हैं। यहाँ के गांव वाले का प्रमुख व्यवसाय खेती और पशुपालन है। जर्मनी के गांव में जनसंख्या बहुत ही कम होती है और गांव के लोगों के पास ज़मीन बहुत बड़े स्तर पर होती है, जिससे यहाँ पर खेती बहुत बड़े स्तर पर की जाती है और खेती के लिए यहाँ पर काफ़ी आधुनिक और मॉडर्न मशीनों का प्रयोग किया जाता है। जर्मनी के गांव में टूरिस्टों का भी काफ़ी आना जाना लगा रहता है और यहाँ के गांव वालों को इन टूरिस्टों से काफ़ी अच्छी कमाई होती है, क्योंकि यहाँ के गांव वालों ने इन टूरिस्टों के लिए अपने घर छोटे होटल और रिजॉर्ट में बदल दिए हैं, जिससे इन्हें अच्छी कमाई होती है और अपने रहने के लिए इन्होंने अपने दूसरे घर बना दिए हैं, जो कि गांव से थोड़ी दूरी पर होते हैं अपने खेतों के आसपास। और इससे इन्हें पशुपालन करने में भी आसानी होती है। पशुओं के लिए डेयरी फार्म, रहने की जगह आसानी से बन जाती है, जो कि अधिकांश रूप से खेतों में होती है और पशुओं के लिए चारे पानी की व्यवस्था करना आसान होता है, क्योंकि खेतों से हरी घास आसानी से उपलब्ध हो जाती है।
अब बात करते हैं Germany village life की। जर्मनी के गांव के लोगों का जीवन मुख्यतः से पशुपालन और खेतीबाड़ी पर गुजरता है। पशुपालन के लिए इनके पास अपने बड़े बड़े खेत होते हैं, जहां पर ये अपने पशु को पालते हैं और उनके चारे पाने की सारी व्यवस्था भी वहीं पर की जाती है। जर्मनी के गांव वाले पशुपालन में ज़्यादातर गाय, भेड़, सुअर, घोड़े पालते हैं। गायों के दूध का व्यापार और उससे बने उत्पाद जर्मनी में काफ़ी फेमस हैं। जर्मनी के किसानों की इनकम का एक बड़ा हिस्सा गाय के दूध से आता है, या फिर ये कहिए जर्मनी के किसानों के जीवन में गाय और गाय पालन बहुत महत्वपूर्ण है। छोटा किसान हो या फिर बड़ा, डेयरी फार्म अधिकांश करते हैं। यहाँ के गांव वालों के पास अपने काफ़ी बड़े डेयरी फार्म होते हैं, जहाँ पर सौ से दो सौ गाय होना आम बात है और इन डेयरी फार्म से इनकी अच्छी इनकम होती है। जर्मनी में दूध का व्यवसाय सबसे ज़्यादा किया जाता है। दूध और दूध से बने सामान सबसे ज़्यादा जर्मनी दूसरे देशों में बेचता है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जर्मनी में डेयरी फार्मिंग कितनी बड़ी मात्रा में की जाती है। डेयरी फार्मिंग के लिए यहाँ के गांव वाले मॉडर्न टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं। सारा काम ऑटोमेटिक मशीनों से अपने आप हो जाता है, चाहे वह पशुओं को चारा पानी देना हो या फिर दूध निकालना हो, सारा काम अपने आप ऑटोमेटिक मशीनों से किया जाता है, वह भी मिनटों में। अब जानते हैं जर्मनी में खेती किस प्रकार से की जाती है, Germany village farming, और खेती से क्या मुनाफा होता है। जर्मनी के गांव वालों के पास बहुत बड़ी मात्रा में ज़मीन होने के कारण इनके खेत भी काफ़ी बड़े बड़े होते हैं। एक किसान के पास औसतन सौ एकड़ से दो सौ एकड़ तक खेती के लिए ज़मीन होती है। खेती में यहाँ पर सबसे ज़्यादा गेहूँ, बाजरा, जौ, सब्जियों में आलू, प्याज, गोभी और फलों में सेब, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, इन सब की खेती सबसे ज़्यादा और बहुत ही बड़े स्तर पर की जाती है। और इन सबको यूरोप के दूसरे देशों में बेचकर बहुत सारा मुनाफा कमाया जाता है, जिससे यहाँ के किसानों को सीधा फ़ायदा होता है। और जो यहाँ के छोटे किसान हैं जिनके पास खेती कम मात्रा में है, वह अपनी खेती की उपज को यहाँ के फार्मर मार्केट में बेचते हैं या फिर ये कहिए सब्जी मंडियों में। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, जर्मनी के हर गांव के आसपास आपको फार्मर मार्केट मिल जाएगा। ये फार्मर मार्केट ऐसी जगह पर होते हैं जहां पर आसपास के गांव वाले आसानी से आ जा सकें और अपना सामान आसानी से यहां पर बेच सकें। जर्मनी में किसान अपना फसल या फिर अपनी उपज सीधा ग्राहक को बेचता है, जिससे इन्हें अच्छा मुनाफा होता है और अपनी फसल की अच्छी कीमत मिल जाती है।
दोस्तों, अब अंतिम भाग में जानेंगे Germany k gaon वासी की इनकम के बारे में, यानी यहाँ के गांव वालों की एक महीने में खेतीबाड़ी या फिर डेयरी फार्मिंग से कितना कमा लेते हैं। वैसे तो किसानों की इनकम निर्भर करती है उनके काम के ऊपर, वे किस प्रकार की खेती करते हैं, कितनी मात्रा में करते हैं, अगर पशुपालन का काम है तो कितनी गाय और दूसरे मवेशी हैं, इन सब पर निर्भर करता है कि उनका एक महीने की कमाई कितनी होगी। लेकिन अगर औसतन इनकम की बात की जाए तो यहाँ के छोटे किसान, स्मॉल फैमिली फार्मर, एक महीने में करीबन तीन हज़ार यूरो तक आसानी से कमा लेते हैं, जो कि भारत का होता है तीन लाख प्रति महीना और साल का करीबन पैंतीस से चालीस लाख। और जो मध्यवर्गीय और बड़े किसान हैं उनकी कमाई करीबन चार हज़ार यूरो से आठ हज़ार यूरो तक होती है, जो भारत के होते हैं चार लाख से आठ लाख रुपए प्रति महीना और जो साल के होते हैं करीबन पचास लाख से साठ सत्तर लाख तक। और जो यहाँ पर खेतों में दिहाड़ी मजदूरी करने वाले फार्म वर्कर हैं, यानी खेतों के कर्मचारी, उनकी एक महीने की कमाई और प्रतिदिन की कमाई प्रतिदिन की कमाई उनकी अस्सी यूरो तक होती है और महीने की कमाई उनकी सोलह सौ से अठारह सौ यूरो तक होती है, जो भारत के करीबन होते हैं एक महीने के डेढ़ से दो लाख रुपए प्रति महीना। दोस्तों, यह कमाई भी दिहाड़ी मजदूरी के हिसाब से एक अच्छी कमाई है, अच्छा वेतन माना जाता है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ यह जानकारी शेयर करें। Thank you so much, धन्यवाद।